दोस्तों, अगर आपका mdu का रिज़ल्ट आता है, उसमें आपको एब्सेंट दिखा दिया जाता है और आपने वो पे, पेपर दिया हुआ होता है, तो उस केस में आपको क्या करना है वो चीज़ें हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। पूरी बारीकी से इस वीडियो को अंत तक देखना, आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपका रिज़ल्ट आता है, आपके रिज़ल्ट में एब्सेंट शो हुआ होगा उस पेपर में, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको सबसे पहला स्टेप क्या करना है, अपने रिज़ल्ट की फ़ोटोकॉपी निकाल लेनी है, दो फ़ोटोकॉपी रिज़ल्ट की निकाल लेनी है, ठीक है। अब आपको जाना है अपने एग्ज़ाम सेंटर, जहाँ पे आपका एग्ज़ाम सेंटर आया था, जहाँ पे आपने पेपर दिया था। तो जैसे इस केस में ये कॉलेज का नाम लिख रखा है, यहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर आया था, यहाँ पे गए। उसके बाद अगर वो एग्ज़ाम सेंटर वालों को आप लोग रिज़ल्ट दिखाओगे तो रिज़ल्ट दिखाने के बाद अगर वो एप्लीकेशन लिखने की कहेंगे तो आपको एक, एक एप्लीकेशन लिख देना कि मुझे ऐसे ऐसे इस पेपर में एब्सेंट शो किया गया है, जबकि मैं पेपर में मैंने दिया था और मेरी अटेंडेंस भी प्रेजेंट थी। तो उसके बाद वो आपको ऐसी सी शीट दिखा देंगे, फ़ोटो खींचने देंगे और इसको आपको प्रिंट करा लेना है। प्रिंट कराने के बाद आपको आगे के स्टेप क्या करने होंगे वो आप लोगों को बताते हैं। तो दोस्तों, आपको ये शीट प्रिंट करा लेनी है जो आपको वहाँ से मिलेगी ऑफिस से, और ऑफिस में मिलने के बाद इसको प्रिंट कराने के बाद आपको यहाँ पर सुपरिटेंडेंट के साइन वाली जगह है और यहाँ पे सुपरिटेंडेंट के साइन भी हुए होंगे, लेकिन फ़ोटो खींचने देंगे। तो उसके बाद आपको प्रिंट कराने के बाद सुपरिटेंडेंट के साइन करा लेने हैं यहाँ पे, मतलब अटेस्टेड करा लेना है एक तरीके से। सुपरिटेंडेंट जो भी हो एग्ज़ाम का, उससे अटेस्टेड कराने के बाद यहाँ पे आपका एग्ज़ाम सेंटर का काम ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद आपका रह जाएगा mdu का काम। तो आपको mdu में जाना होगा। mdu में कहाँ पर जाना होगा आप लोगों को बता दें, गेट नंबर एक से एक और दो दोनों से एक में राइट हैंड पे पड़ता है, एक पे लेफ्ट हैंड पे पड़ता है। रिज़ल्ट ब्रांच, रिज़ल्ट ब्रांच में जाना होगा दोस्तों। रिज़ल्ट ब्रांच जाने के बाद आपको एक एप्लीकेशन लिखनी होगी कि मुझे ऐसे ऐसे एब्सेंट दिखाया गया है जबकि मैं पेपर में प्रेजेंट थी, और उसके साथ में अपने रिज़ल्ट की फ़ोटोकॉपी लगानी होगी। रिज़ल्ट की फ़ोटोकॉपी के अलावा ये इसकी फ़ोटोकॉपी लगानी होगी अटेस्टेड हो जो सुपरिटेंडेंट के साइन करी हुई। इसके बाद आपका रिज़ल्ट दस दिन के अंदर अपडेट हो जाएगा। और पहली बात आती है कि एब्सेंट शो होने के आपको दस दिन के अंदर ही ये चीज़ें करानी है, ये भी टाइम पीरियड है। अगर आप दस दिन के अंदर नहीं करा देते हो तो आपको एब्सेंट ही क्लियर मान लिया जाएगा। आपके रिज़ल्ट के नीचे भी एक कॉलम दे रखा होता है इसी चीज़ का, तो दस दिन के अंदर अपना ये काम ज़रूर करा लेना जिनके भी एब्सेंट शो हो कभी भी। और ये काम कराने के बाद अगर 10 दिन में आपका रिज़ल्ट ना आए तो आप रिज़ल्ट ब्रांच दोबारा जाके पता कर लेना, क्योंकि काफ़ी केसों में ऐसा होता है कि वो रिज़ल्ट अपडेट करना भूल जाते हैं। तो भाई एक चक्कर और चले जाना अगर आपको रिज़ल्ट अपना टाइमली चाहिए तो। और सत्तर अस्सी परसेंट केसों में सोल्व हो जाता है, सात एक एक हफ्ते दस दिन में उसका रिज़ल्ट आ जाता है। तो किसी भी स्टूडेंट को अगर एब्सेंट आई हो कभी भी तो कोई दिक्कत लेने की बात नहीं है। और ये होता क्या है ये भी आप लोगों को बता देता हूँ। ये मेमो होता है, सिक्रेसी ब्रांच को भेजा जाता है कि हमने आंसर शीट अपने यहाँ से भेज दी है। तो उसके बाद वो चेक करते हैं कि कौन से लोट में आंसर शीट है और वो कहाँ पे चेक होने, कहाँ पे चेक हुई है, कहाँ पड़ी है। तो उसके बाद वो उसके नंबर चढ़ा देते हैं, रिज़ल्ट अपडेट हो जाता है हफ्ते दस दिन में। यहाँ पे उसमें यहाँ पे सारे कॉलम आप लोगों को बता देते हैं। पहला है तो भाई पहला है कोर्स का, तो इससे आपका कोर्स पता लग जाता है। उसके बाद है भाई एग्ज़ामिनेशन, कोई कोर्स का एग्ज़ामिनेशन था, किस सेमेस्टर का था, और पेपर आईडी यहाँ पे दे रखी होती है, यहाँ पे कहाँ पर रोहतक का ज़िला दे रखा होता है। नेम ऑफ बिल्डिंग में एग्ज़ाम सेंटर का नाम और इसमें सेंटर नंबर दे रखा होता है, इसमें डेट दे रखी होती है, और यहाँ पे किन किन बच्चों की आंसर शीट भेजी गई है mdu में वो दे रखा होता है, और यहाँ पे कौन कौन बच्चे एब्सेंट थे वो दे रखा होता है, और नीचे यहाँ पर सा, साइन होते हैं सुपरिटेंडेंट के। तो दोस्तों ये मेमो आपको mdu में जमा कराना होता है।